नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Laws Master. आज का विषय है विवाह के प्रकार हिंदू विधि के अनुसार, यानी विवाह कितने प्रकार के थे और अब कितने प्रकार के हैं। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते हैं, आरंभ करते हैं। हिंदू विवाह का आदर्श हमेशा उच्च रहा है। वैदिक युग से आज तक विवाह संबंध हमेशा पवित्र और पावन माना गया है। पत्नी की विधिक स्थिति कैसी भी हो, लेकिन परिवार में उसका स्थान आदर और सम्मान का रहा है। प्राचीन हिंदू विधि में विवाह आठ प्रकार के थे, यानी जो पहले जो हिंदू विधि थी उसमें आठ प्रकार के विवाह की मान्यता थी, लेकिन सन 1955 के बाद केवल तीन ही प्रकार के विवाह मान्य हैं, जिसमें ब्रह्म विवाह, Gandharb vivah और असुर विवाह। तो सबसे पहले जानते हैं ब्रह्म विवाह क्या होता है। मनु के अनुसार जब पिता वेदों में पारंगत और सचरित्र वर को निमंत्रण करके हीरे जवाहरातों का दान देकर कन्या को बहुमूल्य आभूषणों से सजाकर दान में वर को देता है, तो ऐसा विवाह ब्रह्म विवाह कहलाता है। अर्थात बहुत सारा दान दहेज और ठाट बाट के साथ जो विवाह किया जाता है वह ब्रह्म विवाह कहलाता है। इसी प्रकार दूसरा जो है Gandharb vivah. Gandharb vivah मनु के अनुसार एक कन्या क्या अपनी स्वेच्छा से अपने प्रेमी के साथ गठबंधन, जिसका जन्म वासना से होता है और जिसका ध्येय संभोग है, Gandharb vivah कहलाता है। आज के युग में इसको लव मैरिज भी कह सकते हैं तथा इसका प्रचलन काफ़ी बढ़ता जा रहा है Gandharb vivah का। इसी प्रकार असुर विवाह। असुर विवाह मनु के अनुसार जब वर अपनी इच्छा से वधू और वधू के नातेदारों को इतनी संपत्ति देकर जितनी कि वह दे सकता है वधू को प्राप्त करने के लिए, वह विवाह असुर विवाह कहलाता है। असुर विवाह पिता द्वारा कन्या का विक्रय ही लगता है, अर्थात इसमें जो पति है वह वधू के घर वालों को जितनी संपत्ति वह दे सकता है वह देकर उसको एक तरीके से क्रय कर लेता है। तो आज के दौर में तीन प्रकार के विवाहों की मान्यता थी। अब आप जैसा कि जानते हैं, ब्रह्म विवाह मतलब काफ़ी दान दहेज और पैसा देकर जो शादी की जाती है उसको ब्रह्म विवाह कहते हैं। और Gandharb vivah एक प्रकार से लव मैरिज है। और असुर विवाह का प्रचलन काफ़ी कम देखने को मिलता है, लेकिन इस प्रकार के विवाह की भी मान्यता हिंदुओं में है। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक कीजिए और आपको किस विषय पर वीडियो चाहिए हमें बताइए कमेंट करके।